सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो बच्चों, अभी आपने आ मात्रा के कुछ शब्द सीखे हैं तो आज हम कुछ और नए शब्द करेंगे। तो तैयार हैं आप सब? तो चलिए सब बच्चे अपनी बाल माधुरी की पे, पेज नंबर 61 ओपन कीजिए। तो हमारा पहला शब्द है टला। टला का क्या अर्थ होता है? जैसे कोई मुसीबत आती है वो टल जाती है, उसी को बोलते हैं टला। जैसे कोई बड़ा तूफान आया तो वो टल गया, टला। अगला शब्द है कला। कला का अर्थ होता है, आप देखिए यहाँ ये बच्चा कितनी सुंदर चित्रकला कर रहा है, इसकी चित्रकला बहुत सुंदर है, कला। अगला शब्द है पला। पला का अर्थ होता है पालना। जैसे आप देखिए कोई आप डॉगी को अपने घर में रखते हैं, उसका ध्यान रखते हैं, तो वो डॉगी आपके घर में पला है ना, वो आपके घर में पला, तो पला, पला, पला। अगला शब्द है चला। चला, आप देखिए यहाँ पर ये बच्चा गिफ्ट लेकर चला, चला, ये कहीं जा रहा है। अगला शब्द है ढला। ढला, ढला का मतलब होता है ढलना। देखिए शाम होते ही सूरज ढल जाता है, ढला। तो चलिए अभी इन सभी शब्दों को पुनः दोहराते हैं। टला, कला, पला, चला, ढला। तो बच्चों आपने देखा इन सभी शब्दों का जो ध्वनि है, इन सभी शब्दों की ध्वनि बिल्कुल सेम है, तो इनको हम बोलते हैं समान ध्वनि वाले शब्द। जैसे ला, ला, सबके अंत में ला, ला आ रहा है। टला, कला, पला, ढला, चला, तो इनको हम बोलेंगे समान ध्वनि वाले शब्द। तो चलिए जल्दी से सब बच्चे अपनी हिंदी की कॉपी लेकर आएंगे, पांच लाइनों वाली, और पेंसिल और इरेजर लेकर आएंगे और हम ये सभी शब्द अपनी कॉपी में लिखेंगे।
तो बच्चों सबसे पहले लिखेंगे आज की date fifteen dot two dot twenty two C dot W class work. तो चलिए सबसे पहला शब्द लिखेंगे ट ला टला, टला टला। दूसरा शब्द लिखिए प, ला, पला पला पला। अब लिखिए क, ला, कला कला कला। चलिए अगला शब्द लिखेंगे। च, ला, चला चला चला। और आखिरी शब्द है ढ, ला, ढला ढला ढला। तो देखा आपने ये सब शब्द हमारे समान लय वाले शब्द हैं, क्योंकि सभी में समान लय आती है। टला, पला, कला, चला, ढला। अब आप इन सभी शब्दों को पुनः रिवाइज कीजिए, पुनः अभ्यास कीजिए इनका। बाय बाय बच्चों।